जय हिंद दोस्तों, आप देख रहे हैं DefenceGyan यूट्यूब चैनल। दोस्तों, पाकिस्तान और जो चाइना है उसका सबसे बड़ा डर जो राफेल लड़ाकू विमान है ऑफिशियल तौर पर भारतीय वायुसेना में 10 सितंबर को शामिल हो चुका है। और ये जो राफेल लड़ाकू विमान है पाकिस्तान में का सबसे बड़ा डर है। क्यों है सबसे बड़ा डर वो भी जानेंगे। दूसरा, पाकिस्तान में एक अफवाह उड़ी थी इससे रिलेटेड, उसके ऊपर भी बात करेंगे। और पाकिस्तानी मुझसे खासकर DefenceGyan से क्यों सबसे ज़्यादा नफरत करते हैं वो भी हम जानेंगे। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें, वीडियो को पूरी अंत तक जरूर देखें। और इस वीडियो के लास्ट में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि एक राफेल को काउंटर करने के लिए कितने पाकिस्तान को अपने एफ सिक्सटीन जो लड़ाकू जहाज है उनको लगाना पड़ेगा। तो जो भारत का राफेल है ये एक मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है, यानी लड़ाकू जहाज है। और ये ऐसा लड़ाकू जहाज है जो न्यूक्लियर बॉम्ब है उसको भी पाकिस्तान या चाइना में गिरा सकता है अगर ज़रूरत पड़ती है तो। दूसरा, जो राफेल लड़ाकू जहाज है इसकी जो रडार और जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम और जो सेंसर सिस्टम है वो इतने खतरनाक और इतने टेक्नोलॉजिकली एडवांस हैं कि अभी तक किसी अन्य देश के पास ऐसे नहीं है सिवाय अमेरिका को छोड़ के। राफेल लड़ाकू जहाज ट्विन सीटर लड़ाकू जहाज है और इसके टोटल कॉस्ट का करीब करीब तीस परसेंट सिर्फ जो कॉस्ट है करीब करीब वो खर्च की गई है इसकी जो सेंसर और रडार और जो इलेक्ट्रॉनिक सिस्टम है उसको डेवलप करने के लिए। इसकी जो कॉकपिट है बहुत ही ज़्यादा एडवांस है, ये बहुत ही जल्दी जो ग्राउंड स्टेशन होते हैं उनसे कनेक्ट कर जाता है। इसकी जो स्पीड है करीब करीब बाईस सौ किलोमीटर प्रति घंटा की है, जो कि काफ़ी अच्छी खासी मानी जाती है। इसका साइज जो है काफ़ी छोटा है, जो चाइना का मोस्ट टेक्नोलॉजिकली एडवांस जे ट्वेंटी जो लड़ाकू जहाज है उससे करीब करीब आधा है। इसका वजन करीब करीब दस टन है और ये कई प्रकार के आधुनिक जो हथियार हैं उनको ले जा सकता है, खासकर जो यूरोपियन यूनियन द्वारा डेवलप हथियार हैं, खतरनाक मिसाइल हैं, उनको ले जा सकता है। ये एयर टू एयर मीका जो मिसाइल है उसको ले जा सकता है, ये जिसकी रेंज करीब करीब डेढ़ सौ किलोमीटर है। ये एक ऐसा मिसाइल और या कहें बॉम्ब जो है उसको भी ले जा सकता है जिसकी रेंज तीन सौ किलोमीटर है। राफेल जो लड़ाकू जहाज है ये ट्विन सीटर मल्टी रोल लड़ाकू जहाज है और ये सारे के सारे मिशन को अंजाम दे सकता है। और जो पाकिस्तान है वो इसको चाह के भी नहीं खरीद सकता। एक तो ये इतना महंगा है कि जो पाकिस्तान है उसकी औकात नहीं है, या कहें आप उसके पास पैसा नहीं है, वो इसको नहीं खरीद सकता। अगर वो पैसे का अरेंजमेंट कर भी लेता है तो फ्रांस जो है पाकिस्तान को इस लड़ाकू जहाज को नहीं बेचेगा। तो जो पाकिस्तान है इसी वजह से सबसे ज़्यादा डरता है इस लड़ाकू जहाज से। दूसरा जो है, कितने एफ सिक्सटीन जो लड़ाकू जहाज हैं जो कि पाकिस्तान के सबसे अच्छे लड़ाकू जहाज हैं जो कि अमेरिका द्वारा पाकिस्तान को दिए गए थे, तो कितने एफ सिक्सटीन लड़ाकू जहाज चाहिए एक राफेल को काउंटर करने के लिए? कम से कम दो जो एफ सिक्सटीन लड़ाकू जहाज चाहिए एक राफेल को काउंटर करने के लिए। तो हमारे पास अगर 36 लड़ाकू जहाज आएंगे राफेल, तो पाकिस्तान को करीब करीब 72 से लेकर 75 जो एफ सिक्सटीन लड़ाकू जहाज लगाने पड़ेंगे राफेल को काउंटर करने के लिए। अब जानते हैं जो पाकिस्तानी लोग हैं, DefenceGyan जो यूट्यूब चैनल है इसको सबसे ज़्यादा नफरत क्यों करते हैं। दोस्तों चार पाँच दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाई थी, वहाँ पे जो पाकिस्तान की सोशल मीडिया है वहाँ पे एक न्यूज़ वायरल हो रही थी कि भारत का जो राफेल लड़ाकू जहाज है ट्रेनिंग के दौरान अंबाला में क्रैश हो गया था। इसके लिए बाकायदा उन्होंने जो Indian Airforce है उसके जो फेक ट्वीट्स भी बना लिए थे और फेक्स जो कई ट्वीट्स को सर्कुलेट करना चालू कर दिया था। तो मैंने उनको एक्सपोज कर दिया और मैंने बताया था कि भारत के सारे राफेल लड़ाकू जहाज हैं बिल्कुल सुरक्षित हैं और मैंने एक वीडियो बनाई। तो भाई सच तो सच होता है, भारत के सारे लड़ाकू जहाज सुरक्षित हैं और आप लोग पता नहीं क्यों ऐसे सपने देखते रहते हो। तो ऐसी ही वीडियो एक और जो भारत के काफ़ी बड़े यूट्यूबर हैं Indian Defence News, उन्होंने भी बनाई है कल। तो अब पूछते हैं आपसे एक क्वेश्चन, पाकिस्तान जो दिन में सपने देखता है इसका इलाज क्या है? आप कमेंट करके जरूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी दबा लें। आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।